इस वीडियो पर मैं आपको बताने वाला हूँ e-shram card को आधार कार्ड की साइज में कैसे उसे प्रिंट किया जाए। अगर आप अपना e-shram card आधार कार्ड की साइज में नहीं बना पा रहे हैं, आपका साइज छोटा या बड़ा हो रहा है, तो उसे आप कैसे परफेक्ट साइज में आधार कार्ड की साइज में बनाएंगे, इस वीडियो पर मैं आपको डिटेल्स में बताने वाला हूं। अगर आपने इस वीडियो को पूरा देख लिया तो आपको दूसरा वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आप अपने e-shram card को आधार कार्ड की साइज में बना सकते हैं और उसे प्रिंट कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो सबसे पहले आप अपने लैपटॉप कंप्यूटर में फ़ोटोशॉप को ओपन करेंगे। तो यहाँ पर मैंने फ़ोटोशॉप को ओपन कर लिया है। इसके बाद आप फाइल में जाएंगे, यहाँ पर आपको ओपन का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आप क्लिक करेंगे। इसके बाद आपका जो भी e-shram card जिस फोल्डर में है उस फोल्डर में आपको यहाँ पर जाना है, ठीक है। तो मेरा यहाँ पर डाउनलोड फोल्डर में है, तो यहाँ पर हम डाउनलोड पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर हमारा e-shram card है, तो यहाँ पर मैं यूएएन कार्ड यहाँ पर हमारा पहले से यहाँ पे डाउनलोड है, इसे हम सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा e-shram card यहाँ पर पीडीएफ फाइल में ओपन हो चुका है, ठीक है। अब यहाँ पे आपको करना क्या है, इसे आपको जो पहला वाला जो सबसे ऊपर वाला यहाँ पर भाग है इसे आप सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आप सेलेक्ट टूल यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ पर आपको इस तरह से यहाँ पर जो सबसे ऊपर वाला भाग है e-shram card का, इसे आप सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। तो इस तरह से आप इसे सेलेक्ट कर लीजिए, ठीक है। बिल्कुल परफेक्ट साइज में इसे सेलेक्ट कर लीजिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा यहाँ पर e-shram card जो सबसे ऊपर वाला भाग है वो यहाँ पर सेलेक्ट हो चुका है। इसके बाद आपको यहाँ पर एडिट में जाना है, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा कॉपी, इस पर आप क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर देखिए ये यहाँ पर जो सबसे ऊपर वाला भाग है e-shram card का, ये कॉपी हो चुका है, ठीक है। अब यहाँ पर आपको फाइल में जाना है और यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा न्यू, इस पर आप क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर आपको कस्टम पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको सबसे नीचे दूसरे नंबर पे ऑप्शन मिलेगा ए फोर, इसे आप सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ पर आप ओके पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे देखिए हमारा ए फोर साइज यहाँ पर पेपर सेलेक्ट हो चुका है। अब देखिए आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर एडिट में जाना है। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा पेस्ट, पेस्ट पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा यहाँ पर e-shram card आ चुका है, ठीक है। यहाँ पर ए फोर पेज में हमारा e-shram card आ चुका है। अब देखिए आपको क्या करना है, ये जो आपका e-shram card है सबसे ऊपर वाला भाग, अब आप क्या करेंगे, आप दबाएंगे कंट्रोल टी, ठीक है। तो जैसे आप कंट्रोल टी दबाएंगे, यहाँ पर देखिए सबसे ऊपर यहाँ पर इस तरह से यहाँ पर एक कॉलम ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो आपको सबसे ऊपर यहाँ पर आप देख सकते हैं सौ परसेंट का ऑप्शन मिला है, इस पर आप क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको इसे डिलीट कर देना है, ठीक है। और डिलीट करने के बाद यहाँ पर आप टाइप करेंगे थ्री पॉइंट फाइव फाइव, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आप टाइप करेंगे एन, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए हमारा आधार कार्ड का साइज यहाँ पर इस तरह से यहाँ पे सेलेक्ट हो चुका है। इसके बाद जो सेकंड कॉलम है इस पर आप क्लिक करेंगे, जो यहाँ पर सेकंड वाला ऑप्शन है सौ परसेंट का, इसे भी आप डिलीट करेंगे, ठीक है। और इसे डिलीट करने के बाद यहाँ पर आप टाइप करेंगे टू पॉइंट टू इन, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पर आप साइज बनाएंगे। अब यहाँ पे देखिए जो हमारा e-shram card है वो आधार कार्ड की साइज में बन चुका है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर आप राइट बटन पर क्लिक करेंगे। अब देखिए हमारा e-shram card आधार कार्ड की साइज में यहाँ पर बनकर रेडी हो चुका है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर एडिट में जाना है। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा स्ट्रोक, इस पर आप क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको स्ट्रोक दे देना है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं फाइव स्ट्रोक यहाँ पर दे देता हूँ। उसके बाद ओके। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा यहाँ पर e-shram card यहाँ पर आधार कार्ड की साइज में बिल्कुल सही तरीके से बनकर रेडी हो चुका है। अब इसे हम सेट करेंगे, ठीक है। यहाँ पर हम इसे ऊपर ले जाएंगे तो इस तरह से आपको इसे सेट कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसे सेट कर दिया है, ठीक है। इसके बाद देखिए आप नीचे वाला भाग भी यहाँ पर इसे सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। तो मैं इसे भी सेलेक्ट कर लेता हूँ, आप भी इसी तरह से इसे सेलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद यहाँ पे देखिए आप एडिट में जाएंगे, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा कॉपी, कॉपी पर क्लिक करेंगे, आपका ये वाला भाग यहाँ पर कॉपी हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद आपको ए फोर पेज पे आना है, इस पर आप क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको एडिट में जाना है, यहाँ पर आपको पेस्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आप क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको कंट्रोल टी दबाना है और कंट्रोल टी दबाने के बाद यहाँ पर देखिए आपको साइज सेट करना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पर आपको साइज रखना पड़ेगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं थ्री पॉइंट फाइव फाइव। इसके बाद यहाँ पर देखिए आपको सेकंड कॉलम पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको टाइप करना होगा टू पॉइंट टू, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा बैक साइड वाला भी आधार कार्ड का साइज बन चुका है। इसके बाद यहाँ पर आप राइट बटन पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, एडिट में जाना है और यहाँ पर आपको इसे स्ट्रोक दे देना है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इसे स्ट्रोक दे देता हूँ। इसके बाद आप अपने इस कार्ड को यहाँ पर सेट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इसे बिल्कुल सही तरीके से सेट कर देता हूँ। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं जो हमारा e-shram card का जो साइज है वो आधार कार्ड की साइज में बनकर रेडी हो चुका है, ठीक है। अब आप इसे प्रिंट भी कर सकते हैं। इस तरह से आप अपने e-shram card को आधार कार्ड की साइज में बना सकते हैं और अपने कस्टमर को दे सकते हैं। ये बिल्कुल परफेक्ट साइज है। इसी तरीके से आप किसी भी e-shram card को आधार कार्ड की साइज में बना सकते हैं और उसे प्रिंट कर सकते हैं। तो I hope कि दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद तो लाइक कर देना, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।